Namaskar doston दोस्तों आपको इस वीडियो के अंदर ये बताने वाला हूं कि आप अपने pf account के अंदर bank account को कैसे लिंक कर सकते हैं, यानी कि आप अपने pf खाते के अंदर bank account की kyc कैसे कर सकते हैं, इस वीडियो में आपको समझाने वाला हूं। दोस्तों ये वीडियो इसलिए बनानी पड़ रही है क्योंकि पहले जो तरीका था वो अलग था बैंक की kyc करने के लिए pf खाते के अंदर, लेकिन 2021 के अंदर तरीका बदल चुका है। तो आपको इस वीडियो में सब कुछ समझाने वाला हूं। यदि आपको भी जानना है तो वीडियो के साथ शुरू से लेकर अंत तक बने रहेगा। दोस्तों मैं प्रकाश चौबे और आप देख रहे हैं चैनल Choubey Ji Technical। दोस्तों चलिए आज की जो कमाल की वीडियो है शुरू करते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले आपको अपने pf account का यूएन नंबर और पासवर्ड के सहारे और यहाँ पे इस कैप्चा को इसके अंदर दर्ज करके और यहाँ पे साइन इन पे क्लिक कर लॉगिन हो जाना है अपने pf account के अंदर। चलिए हम कर लेते हैं। यहाँ पे देखिए हम अपने pf खाते के अंदर लॉगिन हो चुके हैं। अब हमें करनी है अपने bank account की kyc pf खाते के अंदर। तो यहाँ पर देखिए आपको मिल जाएगा ऑप्शन मैनेज का, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। यहाँ से आप क्लिक करेंगे आपको ऑप्शन नजर आएगा kyc, ठीक, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पर दोस्तों जैसे आप यहाँ पर आएंगे देखिए आपको बैंक की kyc करनी है। अब यहाँ पर देखिए कह रहा है कि यदि आपको अपने bank account की kyc करनी है तो आपके aadhar card के साथ में जो mobile number link है उसके ऊपर एक ओटीपी आती है, उस ओटीपी को जैसे आप दर्ज करेंगे तभी आपके bank खाता जो आपके pf account के साथ लिंक हो पाएगा, यानी kyc हो पाएगी। तो चलिए हम यहाँ पर क्या करना है, आपको बैंक के ऊपर आपको क्लिक करना है, इसके ऊपर हम क्लिक कर लेते हैं। जैसा इसके ऊपर क्लिक करेंगे आपका यहाँ पर नाम नजर आ जाएगा। फिर आपको अपना bank account number इसके अंदर दर्ज करना है। यहाँ पर bank account number दर्ज करने के बाद में आपको उसी bank account number को वापस यहाँ पे कंफर्म करना है, मतलब दर्ज करना है वापस सेम सेम। चलिए दर्ज कर लेते हैं। यहाँ पर bank account number दर्ज कर दिया है दोनों यहाँ पे, ठीक है। अब यहाँ पर अपने bank account की आईएफएससी कोड यहाँ पे दर्ज करना है जो आपके पासबुक ऊपर लिखा होता है। चलिए दर्ज कर लेते हैं। अब यहाँ पर देखिए सब कुछ यहाँ पे दर्ज करने के बाद में आपको यहाँ पर वेरीफाई आईएफएससी कोड एक बार दर्ज करना है, ठीक है। मतलब वेरीफाई आपको अपने आईएफएससी कोड को वेरीफाई करना है। अब देखिए आपका आईएफएससी कोड वेरीफाई हो चुका है, यहाँ पे ओके पे आपको क्लिक कर लेना है। अब ये काम करने के बाद में देखिए आपको कह रहा है कि ब्रांच कहाँ पे है, ब्रांच का नाम क्या है, प्लस आपका बैंक का नाम क्या है, दिखा दिया गया है आईएफएससी कोड वेरीफाई करते ही, ठीक। अब जैसे आप यहाँ पे कर लेते हैं फिर आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे सेव पे क्लिक करना है। चलिए हम सेव पे क्लिक करें, जैसे सेव पे क्लिक करेंगे अब आएगी ओटीपी। यहाँ देखिए सेव पे हमने क्लिक कर दिया है। तो यहाँ पर दोस्तों हो सकता है देखिए मैंने जैसे यहाँ पर अपना आईएफएससी कोड को वेरीफाई किया है, फिर यहाँ पे सेव पे क्लिक किया है, मैं लोडिंग ले रहा है। हो सकता है लोडिंग लेने में काफ़ी देर लगे, यहाँ पे लोडिंग मतलब काफ़ी देर ले रहा है। जैसे लोडिंग क्लियर हो जाएगी फिर आपके aadhar card के अंदर जो भी mobile number रजिस्टर होगा उसके ऊपर एक ओटीपी आएगी, उस ओटीपी को यहाँ पे मतलब दर्ज करना होगा। हालांकि आ नहीं पा रहा है, ठीक है, काफ़ी देर से कोशिश कर रहा हूँ। तो इस तरह आपको करना क्या है, जैसे ओटीपी आएगा उस ओटीपी को दर्ज करना, ओटीपी जैसे आप दर्ज करेंगे आपके बैंक की kyc के लिए आप अप्लाई कर देंगे, ठीक है। अब होगा क्या कि जैसे आप यहाँ पे अप्लाई करेंगे तो आपको यहाँ kyc पेंडिंग फॉर अप्रूवल तो यहाँ पर लिखा नजर आ जाएगा आपका यूएन नंबर, फिर आपका यहाँ बैंक नजर आएगा, फिर आपका नाम एंड bank account का नंबर, आईएफएससी कोड, ठीक है। इस तरह आप आराम से उसको यहाँ पे देख पाएंगे। हालांकि यहाँ पर नहीं हो पा रहा था इसलिए मैं बता नहीं पा रहा हूँ, तो केवल आपको ओटीपी वाला सिस्टम में स्टेप नहीं बता पाया, बाकी सब कुछ यहाँ पे आपको समझा दिया है। और यहाँ पर देखिए जैसे एम्प्लॉयर आपके 60 दिन के अंदर जैसे उसको अप्रूव करता है kyc को, तो यहाँ पर आप अप्रूव kyc के अंदर लिस्ट में उसका भी यहाँ पे नाम आ जाएगा एंड यहाँ पर अप्रूव नजर आ जाएगा तीसरा भी, ठीक है। और यदि 60 दिन के अंदर वो अप्रूव नहीं करता है तो वापस आपको अप्लाई करना होगा, ठीक है।
तो ये बात आपको ध्यान रखनी है, साठ दिन के अंदर वो मतलब हो जाना चाहिए, अप्रूव नहीं होगा तो आपको वापस एक बार अप्लाई करना होगा। दोस्तों यही तरीका है, नया तरीका बस यही है कि बैंक की KYC आप करनी है pf account के अंदर आपको ओटीपी दर्ज करनी होती है। बिना ओटीपी के आप बैंक की KYC अपनी नहीं कर पाएंगे pf account के अंदर 2021 के अंदर, ठीक। तो दोस्तों यही एक छोटी जानकारी जिसको आप तक पहुंचाना बहुत ही आवश्यक था। दोस्तों आपको जानकारी और वीडियो कैसी लगी, आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो कृपया करके वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और साथ में दूसरे दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा ताकि उनको इस बात की नॉलेज हो सके। और दोस्तों आपको bank kyc से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन या फिर कोई क्वेरी हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अपने सुझाव को रख सकते हैं, या फिर आप हमसे डायरेक्ट Instagram में भी संपर्क कर सकते हैं, नीचे लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और दोस्तों यदि आपने हमारे चैनल सब्सक्राइब कर लिया है तो आपको बहुत धन्यवाद, और नहीं किया है तो हमारे चैनल सब्सक्राइब करके रखना चाहिए, क्योंकि आने वाले फ्यूचर में इस प्रकार की वीडियो लेकर आने वाला हूँ जो सीधा तौर पे आपके लिए हेल्प साबित हो पाएंगी। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छी और शानदार वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।